हम लोग इसका 5 नमर 5 नमर का LHS ले लिजए 8 के 5 का दिया हुआ है आपर कि sin 5 A माइनस का sin 7 A plus का sin 8 A माइनस का sin 4 A by में नीचे जो है अबका cos 4 A plus का cos 7 A माइनस का cos 5 A माइनस का cos 8 A ठीक है और हमें प्रूब करना cos 6 A उसी के हिसाब से हमें उप्पे लेगा उपर तो आपका एक काम करते हैं हम लोग इसको पहले दिख लेते हैं sin 8 A माइनस का sin 4 A यहाँ sin C मैनस sin D वेला फॉर में लगेगा तो यहाँ देखो ना आपका एक्चुल में 8 A अपोर A है आड करेंगे तो 2 A 2 A में 2 से डिवेड़ा तो 6 A के फॉर्म में आएगा तो इसलिए हम लोग इसको ले लिए और इन दोनों को पहले लेते हैं तो इसमें से माइनस हम कॉमन कर लेते हैं तो माइनस कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर अब क्या बच जाएगा यह पलस में हो जाएगा साइन 7 A और फिर माइनस का हो जाएगा साइन 5 A तो यहाँ नीचे देखिए यह पर भी उसी तरह से प्यार लेना होगा एक काम करते हैं हम लोग 7 और 5 A दोनों का लग लेते हैं और इन दोनों को लग लगते हैं ठीक है तो यहाँ पर लेते हैं कॉस 4 A माइनस का कॉस 8 A ठीक है और फिर इन दोनों को ले लेते हैं तो इसमें से माइनस कमन करते हैं पर यहाँ जाएगा कॉस 5 A पहले इसको लिखते हैं और फिर माइनस यहां हो जागा, sign change में काना जी, cos 7a, तो हम लोग formula जानते हैं, पहले हम लोग यहां लिखे जाते हैं, फिर आगे लिखा जागा, कौन-कौन सा formula, पहले है, sin c minus sin d के लिए, तो 2 cos c plus d by 2, और फिर into में, sin c minus d by 2, ठीक है, अच्छा, cos c minus cos d के लिए, तो होता है, 2 sin c plus d by 2, और sin d minus c by 2, इसी के according हम लोग यहां पर चलने वाले हैं, तो उपर क्या हो जागा, उपर लगाएंगे, तो हो जागा, 2 cos 8a plus का 4a by 2, फिर into में, sin 8a minus का 4a by 2, minus, यहां पर देखी इसको, हो जागा यहां पर, 2 cos 7a plus का 5a by 2, और फिर sin 7a minus का 5a by 2, ठीक है, अच्छा, नीचे देखी इसको, यहां पर फॉर्मिला लगाएंगे, तो हो जागा, 2 sin c plus d by 2, यहां पर क्या हो जागा, 2 sin 5a plus का 7a by 2, into में, sin 7a minus का 5a, d minus c ही है न जी, और by 2, ठीक है, अब इसके बात देखता है, उपर जागा 2 cos, यहां पर देखिए, 12 में 2 से डिवाइट करेंगे, तो आजागा 6a, यहां साइन, यहां पर क्या हो जागा, यहां साइन, यहां पर 4a, 4a में 2 से डिवाइट करेंगे, तो आजागा यहां पर 2a है न, minus का 2 cos, क्या हो जागा यहां पर, 2L by 2, यानि क्या जाएगा, 6A और यहाँ SINE 2A by 2, यानि की हो जाएगा A, नीचे देखिए अब 2SINE यहाँ Pर देखिए, आपका क्या जाएगा, 8 or 4 12, 12 by 2, यानि की 6A और यहाँ SINE 4A by 2 यानि की 2A ठीक है, माइनस, यह 2A है ठीक है, माइनस 2SINE यहाँ 2la by 2 यानिकी 6a और यहाँ पर 2a by 2 यानिकी आजाएगा sin a उपर और नीचे हम लोग common कर लेते हैं उपर common है 2 cos 6a तो बच जाएगा sin 2a minus का sin a और नीचे जो है आपका common है 2 sin 6a तो यहाँ पर हो जाएगा sin 2a minus का sin a तो यह दोनों term कर जाएगे 2 से 2 भी कर जाएगा तो cos बटा sin यहाँ कॉट आजाएगा कॉट 6a यहीं आपका आरेजिस में था हमने ला दिया तो यहीं अब इसका सिक्स पर जाएगा